Good morning all of you. Online class में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे, अभी तक हमने जो हमारी जो बुक थी, एकांकी संचय और साहित्य सागर साहित्य सागर में गद्यांश और पद्यांश दोनों विभाग हमने पढ़ लिए हैं। हमारा साहित्य सागर और एकांकी संचय दोनों ही लेसन हमारे, सभी लेसन हमारे कंप्लीट हो गए, सभी के क्वेश्चन आंसर्स हो गए। अब आपको याद करने की ज़रूरत है, आप सभी कुछ याद कर लेना। अब देख लेंगे हम कि एग्ज़ाम के अंदर हमारा ग्रामर में क्या क्या आता है, उसके संदर्भ में हम आपको ग्रामर सिखाएंगे, ठीक है। क्योंकि जो जो ग्रामर आता है वो वो ग्रामर हम फिर से रिवीजन कर लेंगे। हमने आपको ग्रामर नाइन्थ और टेंथ में आपको ग्रामर मैंने बहुत बार दिए हैं, पर्यायवाची शब्दा, ये शब्दार्थ, विरोधार्थी शब्द, ये मैंने आपको जब प्रोजेक्ट भी एक बार दो बार हमने बनाया तब भी मैंने आपको दिया था। तो हमको ऐसे करते करते बहुत सारी चीज़ें याद भी हो गई होंगी, लेकिन हम फिर से उसको रिवीजन एक बार करवा देते हैं कि एग्ज़ाम के अंदर क्या क्या आता है। तो सबसे पहले paryayvachi कभी बदलता नहीं है। paryayvachi आपका एकदम ये परफेक्ट है कि आपको paryayvachi पूछा ही जाएगा। तो आपको paryayvachi पर ध्यान देना है कि आपको paryayvachi तो ज़रूर करना है। जहाँ भी आप देख लो paryayvachi आपकी ग्रामर की बुक है, आपके साहित्य सागर की, आपकी एकांकी संचय की जो शब्दार्थ हैं उसके अंदर से आप समानार्थी विरोधार्थी समानार्थी शब्द कर सकते हो, उसमें विरोधी शब्द भी दिए होते हैं। तो आपको जहाँ पर भी ग्रामर के अंदर ये सब चीज़ें दिखती है आप पढ़ते रहो, क्योंकि याद करना इसके लिए बहुत ज़रूरी है। तो अब सबसे पहले हम देखेंगे paryayvachi shabd। जीवन में हम अवसर के अनुकूल वस्त्र धारण करते हैं। बोलते हैं जब हमें ज़रूरत पड़ती है, अवसर के अनुकूल अर्थात जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम हमारे शरीर पर से कपड़े बदलते हैं और दूसरे कपड़े कपड़ों को धारण करते हैं, भोजन भी करते हैं और तथा व्यवहार करते हैं। ये सब हमारे रोजिंदा जीवन का भाग है। उसी प्रकार से शब्द, जिस प्रकार से हमारे शरीर को वस्त्र की, हमारे शरीर को खाने की, हमारे शरीर को व्यवहार की ज़रूरत पड़ती है, उसी प्रकार से भाषा को भी शब्द की ज़रूरत पड़ती है। तो भाषा के आभूषण होते हैं, अलंकार होते हैं, क्या? शब्द। तो अतः भाषा का सौंदर्य शब्द के सौंदर्य पर निर्भर करता है। तो भाषा अगर अच्छी सी होगी तो भाषा बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देगी। जैसे हमने कोई शब्द बोल दिया गोद, कि माँ मुझे गोद में ले लो, लेकिन गोद के जगह अगर हमने कोई दूसरा paryayvachi shabd यूज़ कर दिया, जैसे माँ मुझे अंक में ले लो, आलिंगन में ले लो माँ, तो ये शब्द क्या हमारे लिए एकदम नया है। और जब ये शब्द कोई सामने वाला व्यक्ति सुनता है ना, आलिंगन, अंक, गोद की जगह अगर हमने ये शब्द का प्रयोग किया तो कितना प्रभावशाली लगता है, कितना अच्छा लगता है। तो भाषा को प्रभावशाली बनाने के लिए paryayvachi shabd की आवश्यकता होती है। अतः शब्दों का भंडार विशाल होता है, बहुत ज़्यादा होता है। जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उतना कम होता है, अर्थात शब्दों का भंडार बहुत सारा होता है। इसके लिए paryayvachi shabd प्रयोग या उपयोगी होते हैं। विद्यार्थी को ये शब्द याद करने चाहिए। विद्यार्थी अगर एक एक दो दो करके भी एक दिन में अगर दस शब्द भी याद करता है तो पता नहीं उनका दिमाग ही एक शब्द भंडार बन जाएगा। तो हमने यहाँ पर एक एक शब्द के बहुत सारे शब्द दिए हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं कि जो एक शब्द जैसे paryayvachi दिया है तो paryayvachi का आपके लिए दो शब्द पूछे जाएँगे कि आपको एक paryayvachi shabd के दो अर्थ लिखने हैं। अगर आपने एक अर्थ लिखा तो आपका हाफ मार्क कट जाएगा। तो आपको कितने मार्क कितना लिखना है, paryayvachi shabd के लिए आपको दो दो शब्द लिखने होते हैं। ये एकदम अनिवार्य है। यह ज़रूरी है कि आपके एग्ज़ाम में paryayvachi shabd के लिए आपको एक paryayvachi shabd के लिए दो paryayvachi shabd लिखने अति आवश्यक होते हैं। तो यहाँ पर हमने एक के सिवा तुमको अनेक बहुत सारे शब्द दिए हैं कि आपको जो भी शब्द याद हो जाए, ठीक है। तो पहला है इसके अंदर अंक। अंक का अर्थ होता है गोद, नाट्य का अंक, संख्या और आलिंगन। अंग, अंग अर्थात होता है शरीर। तो शरीर को हम कितने सारे शब्दों में कह सकते हैं, जैसे अवयव, तन, भाग, गात, कलेवर। अब कलेवर और गात सब आपने पहली बार सुना होगा। अंग का गात और कलेवर, ये जो शब्द अगर आप कुछ नए लिखते हो तो लिखने जो चेक करने वाला वो भी परेशान हो जाएगा, अरे वाह बच्चे में तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिमाग है, इतने भारी भरकम शब्द यहाँ पर लिख रहे हैं। इसीलिए हमें शब्द याद करने बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। आगे देखेंगे अनार। अगर आपके एग्ज़ाम में अनार शब्द आ जाए, paryayvachi में अनार, आप बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, बहुत घबरा जाओगे कि अनार का कहाँ paryayvachi shabd होता है। लेकिन जब हम पढ़ेंगे तब हम जानेंगे ना कि अनार का भी paryayvachi shabd होता है। तो अनार का है सुवादिन, राम बीज, शुक्रप्रिय, रक्त बीज और मधु बीज।
अंधकार। अंधकार का आपने अंधेरा और तिमिर तो सुना है, लेकिन ध्वांत तम ये आपके लिए नया है। तो अंधकार का है अंधेरा, तिमिर, ध्वांत, तप। अब है आगे अवनति। अवनति का अर्थ होता है गिरना या पतन उसका। तो अर्थ है गिरावट, पतन, अधोगति। अरण्य। अरण्य का अर्थ होता है जंगल। अरण्य, कानन, वन, निबिड़, जंगल। अब निबिड़ शब्द आपके लिए नया है। अंतःपुर। अंतःपुर का अर्थ है हरम खाना, जनान खाना, र निवास। अग्नि का अर्थ होता है अनल, पावक, ज्वाला, आग, वहनी। अमृत का अर्थ है पीयूष, सुधा, अमी, सोम। अहंकार का अर्थ है अभिमान, दर्प, दंभ, मान, घमंड। अज्ञ का अर्थ है मूर्ख, नासमझ, अज्ञानी, अनजान। आगे देखेंगे अतिथि। अतिथि का अर्थ होता है मेहमान, पाहुना, आगंतुक, अभ्यागति। अनुपम का अर्थ होता है अतुलनीय, निरुपम, अतुल्य, अनोखा। अश्व का अर्थ होता है घोड़ा, घोटक, है, तुरंग, बाजी। अन्य का अर्थ होता है भिन्न, पृथक, दूसरा और। अधम का अर्थ होता है पतित, भ्रष्ट, निकृष्ट, नीच। अनुचर का अर्थ होता है सेवक, दाम, नौकर, परिचायक, भृत्य। अपमान का अर्थ होता है निरादर, अनादर, उपेक्षा, तिरस्कार। आकाश का अर्थ होता है अंबर, व्योम, गगन, नभ, आसमान। आँख का अर्थ होता है नेत्र, नयन, लोचन, द्रंग, चक्षु। आनंद का अर्थ होता है हर्ष, मोद, प्रसन्नता, उल्लास। आज्ञा का अर्थ होता है आदेश, निर्देश निर्देश। आख्यान का अर्थ होता है कथा, कहानी, किस्सा, वृतांत, वर्णन।
आभूषण का अर्थ होता है भूषण, अलंकार, मंडन, आभरण। आत्मा का अर्थ होता है देव, जीव, क्षेत्रज्ञ, चैतन्य। आम का अर्थ होता है आम्र, कमल वल्लभ, सहकार, रसाल, पिकबंधु। आँसू का अर्थ होता है अश्रु, नेत्रजल, नेत्राम्बु। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं, जो हम सीख रहे हैं, वो सब आईसीएसई बोर्ड में 2004, 2005, 2009, 2010 इसमें पूछा गया है। अब हम आगे और देखेंगे। इच्छा इच्छा का अर्थ है अभिलाषा, आशा, लालसा, चाह, मनोरम, स्पृश्या। इंद्र का है देवराज, सुरेंद्र, सुरपति, देवेंद्र, सुरेश। ईश्वर का अर्थ है ईश, प्रभु, जगदीश, परमेश्वर, परमात्मा। इंद्राणी का अर्थ है इंदिरा, इंद्री, इंद्रबंधु, सची। इंद्रपुरी का अर्थ है देवपुरी, देवलोक, स्वर्ग, अमरावती, अलकापुरी। इति का अर्थ है अंत, समाप्ति, समाप्त। उचित, समीचीन, योग्य, उपयुक्त। उजाला, रोशनी, प्रकाश, प्रभा, दीप्ति, आलोक। उन्नति का अर्थ है विकास, उत्थान, अभ्युदय। उत्तम का अर्थ है श्रेष्ठ, उत्कृष्ट, वर, मुख्य, प्रधान। उद्देश्य का अर्थ है लक्ष्य, ध्येय, तात्पर्य, इष्ट, मकसद। उपवन का अर्थ है उद्यान, वाटिका, बाग, बगीचा, फुलवारी। उपाय का अर्थ है तरीका, ढंग, रीति, युक्ति, साधन। उदर का अर्थ है पेट, जठर। उदार का अर्थ है दानी, महान, असंकीर्ण। देखो उदर और उदार में कोई ज़्यादा फर्क मालूम पड़ नहीं रहा है, सिर्फ आकी मात्रा का अंतर है। तो उधर से हो जाएगा पेट, जठर और उदार से हो जाएगा दानी, महान, असंकीर्ण। कमल कमल का अर्थ है अंबुज, जलज, सरोज, राजीव, नलिन, अरविंद, अब्ज, पंकज, बारिज। कपट का अर्थ है छल, वंचना, धोखा। किनारा का अर्थ है तट, तीर, कुल, कंगार। आगे और देखेंगे।
किरण किरण का अर्थ होता है रश्मि, अंशु, मरीचिल, कर। कृपा का अर्थ होता है अनुग्रह, अनुकंपा, दया, करुणा। कोयल का अर्थ होता है पिक, कोकिल, वनप्रिय, वसंतदूत, श्यामा। कपड़ा का अर्थ होता है वस्त्र, अंबर, वसन, चीर, पट। कल्प वृक्ष का अर्थ होता है कल्पतरु, सुर तरु, कल्पद्रुम, देव वृक्ष। कामदेव का अर्थ है मदन, मनोज, कंदर्प, अनग, अनग्न, मननित। फिर आगे देखेंगे कृषक का अर्थ होता है किसान, हलवाहा, खेतीहर, कृषिजीवी। कान का अर्थ होता है कर्ण, श्रोत्र, श्रवण। क्रोध का अर्थ है कोप, अमर्ष, मन्यु, रीश, रोष, आक्रोश। कपट का अर्थ होता है छल, धोखा, छलछिद्र, वंचना। कला का अर्थ है गुण, हुनर, कौशल। कुबेर का अर्थ होता है धनपति, किन्नरेश, अलकाधिपति, यक्षराज, धनदन। कोमल का अर्थ होता है मुलायम, नरम, नाजुक, मृदु, सुकुमार। खल का अर्थ है धूर्त, पामर, अधम, पतित, कुटिल। गंगा का अर्थ है भगीरथी, सुरसरी, मंदाकिनी, सुरनदी, त्रिपथगा। ग्रह का अर्थ होता है भवन, आलय, निकेतन, सदन, गेह। आगे देखेंगे गणपति का अर्थ है विनायक, एकदंत, लंबोदर, गजानन, गजवदन, गणेश। गाय का अर्थ होता है गो, धेनु, सुरभि। घमंड का अर्थ है अहंकार, अभिमान, दर्प, गर्व। आगे घोड़ा का अर्थ है अश्व, घोटक, सेधव, तुरंग, बाजी। चतुर का अर्थ है प्रवीण, चालाक, कुशल, निपुण। चंद का अर्थ है चंद्रमा, इंदु, सुधांशु, निशापति, सुधाकर, राकेश, हिमकर, मयंक। चांदनी का अर्थ है ज्योत्सना, चंद्रिका, कौमुदी। तलवार का अर्थ होता है कृपाण, खड़क, शमशीर, चंद्रहास, असी, करबाल। तारा का अर्थ होता है नक्षत्र, तारक, नखत, उंडू।
जंगल का अर्थ होता है वन, कानन, विपिन, आरण्य। जन्म का अर्थ है उत्पत्ति, उद्भव, आविर्भाव, अवतार। जल का अर्थ है पानी, वारी, नीर, तोय, अम्बु, उदक। जीव का अर्थ है जिव्या, सरसा, रसना, रसा। तालाब का अर्थ है सर, तगाड़, सरोवर, पोखर, जलाशय, पुष्कर। दया का अर्थ है कृपा, करुणा, अनुकंपा। दरिद्र का अर्थ है गरीब, निर्धन, रंक, दीन, कंगाल। दुष्ट का अर्थ है खल, सठ, दुर्जन, पामर, नीच। दूध का अर्थ है पय, क्षीर, दुग्ध, स्तन्य। आगे देखेंगे। देव देव का अर्थ है देवता, अमर, सुर, निर्जर। देह का अर्थ होता है शरीर, तन, बपू, काया। दैत्य का अर्थ होता है असुर, दानव, राक्षस, निशाचर। दांत का अर्थ होता है दंत, रदन, दशन, द्विज, रद। दास का अर्थ होता है सेवक, भृत्य, अनुचर, अनुगामी, चाकर, नौकर। दिन का अर्थ है दिवस, वासर, अहन, वार। दुख का अर्थ होता है कष्ट, पीड़ा, क्लेश, अवसाद, व्यथा। धन का अर्थ है वित्त, अर्थ, लक्ष्मी, द्रव्य, श्री, संपत्ति। धनुष का अर्थ है कोदंड, सरासन, चाप, धनु, कार्मक। ध्वजा का अर्थ होता है झंडा, पताका, केतु, निशान। धरती का अर्थ होता है धरती, धरत्री, पृथ्वी, भूमि, मही, अचला, धरा, वसुधा, भू। धर्म का अर्थ है पंथ, मजहब, मत मत, ईमान। नदी का अर्थ होता है सरि, सरिता, प्रवाहिनी, तरंगिणी, तटिनी, सलीला। नया का अर्थ होता है नवीन, नव, नूतन, अभिनव। नाव का अर्थ है नौका, जलयान, तरणी, तरी, पोत। नारी का अर्थ है औरत, महिला, स्त्री, अवला, ललना, कामिनी।
नारी का अर्थ होता है औरत, महिला, स्त्री, अबला, ललना, कामिनी। निर्धन का अर्थ है दरिद्र, गरीब, रंक, कंगाल। निर्मल का अर्थ होता है स्वच्छ, साफ, पवित्र, शुद्ध, विमल। नमस्कार का अर्थ है प्रणाम, नमः, प्रणति, अभिनंदन। नाश का अर्थ है ध्वंस, क्षय, विनाश, प्रलय, अवसान। पक्षी का अर्थ होता है विहंग, विहंगम, शकुनी, खग, द्विजी, संकुंत, पतंग। पत्नी का अर्थ है वधु, भार्या, दारा, वामा, गृहिणी, प्रिया। पत्थर का अर्थ होता है प्रस्तर, पाषाण, उपल, अश्म। पत्ता का अर्थ है पत्र, पर्ण, प्रात, दल, पल्लव। पार्वती का अर्थ है उमा, अपर्णा, भवानी, शिवानी। पुत्र का अर्थ है तनय, आत्मज, सूत, नंदन, बेटा। पुत्री का अर्थ है तनया, आत्मजा, सुता, नंदिनी, बेटी, दुहिता, कन्या, तनुजा। पृथ्वी का अर्थ है भू, भूमि, धरा, जमीन, धरती, मही। प्रतीक का अर्थ है चिन्ह, संकेत, निशान। पुष्प का अर्थ है सुमन, कुसुम, फूल, प्रसून, मंजरी। पवन का, पर्वत का अर्थ है गिरी, अचल, शैल, मधुर, नग। प्रकाश का अर्थ है उजाला, प्रभा, ज्योति, चमक, छवि, आलोक। पेड़ का अर्थ है वृक्ष, विटप, पर्णी, शाल, तरु, द्रुम, पादप। प्रेम का अर्थ है प्यार, स्नेह, प्रीति, अनुराग। इसके अलावा और भी हैं जो मैं बता रही हूँ आपको, इसमें नहीं है पर मैं आपको बता रही हूँ, मुँह से बोल रही हूँ कि इसके अलावा जैसे विघ्न, विघ्न का अर्थ होता है बाधा, अड़चन, रुकावट। विद्युत, कभी आपसे विद्युत बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछ ले तो विद्युत का अर्थ क्या है, तो विद्युत मतलब बिजली होता है। तो विद्युत का अर्थ है तड़ित, बिजली, चपला, सौदामिनी। विश्वास का अर्थ होता है भरोसा, यकीन, आशा, आस। वृक्ष का अर्थ होता है विटप, विटपी, पादप, पेड़, शाखी, तरु, द्रुम। वर्ष का अर्थ होता है साल, वरस, अभ्य। वर्षा का अर्थ होता है बारिश, मेह, पावन, बरसात। विष्णु का अर्थ होता है हरि, चतुर्भुज, गोविंद, माधव, लक्ष्मीपति, नारायण, दामोदर, केशव। विघ्न का अर्थ होता है बाधा, अड़चन, रुकावट। श्वेत का अर्थ होता है सफ़ेद, उज्जवल, धवल। शत्रु का अर्थ होता है बैरी, रिपु, अरि, विपक्षी, परिपंथी, दुश्मन। शस्त्र का अर्थ होता है हथियार, अस्त्र, आयुध। शोभा का अर्थ होता है कांति, घटा, सुषमा, आभा। शरीर का अर्थ होता है काया, कलेवर, तन, वपु, देह। शिखा का अर्थ होता है चोटी, वेणी। सिंह का अर्थ होता है केसरी, शेर, वनराज, मृगराज। सूर्य का अर्थ होता है आदित्य, सुरेश, भास्कर, रवि, भानु, सविता, पतंग। संसार का अर्थ होता है जगत, विश्व, लोक, भुवन, भव, जग। संध्या का अर्थ होता है साँझ, शाम, साय, दिवांत। सर्प का अर्थ होता है सांप, भुजंग, अहि, नाग। समृद्ध का अर्थ होता है सागर, सिंधु, पयोधि, जलधि, रत्नाकर, नदीस, उदती, उदधि। सुंदर का अर्थ होता है मनोहर, रुचिकर, रमणीय, रम्य, चारु, मनोरथ, मंजू। स्वर्ण का अर्थ होता है हेम, कनक, स्वर्ण, सोना, कुंदन। सुगंध का अर्थ होता है महक, खुशबू, सुरभि, सौरभ, सुभाष। समूह का अर्थ होता है झुंड, जत्था, टोली, मंडली, दल, समुदाय। सूरज का अर्थ होता है सूर्य, दिनकर, प्रभाकर, भानु, रवि, अंशुमाली। सुरा का अर्थ होता है हाला, शराब, मदिरा, दारू, मंद्य। सोना का अर्थ होता है कंचन, स्वर्ग, हेम, कनक। सरस्वती का अर्थ होता है वाणी, हंसवाहिनी, भारती, शारदा, इला। हाथ का अर्थ होता है हस्त, पाणी, कर, दस्त। हाथी का अर्थ होता है दंती, द्वीप, गज, मतंग, करी, कुंजर, नाग, सारंग, श्रृंगी, हस्ती। हिरण का अर्थ होता है हिरण, मृग, कुरंग, सारंग। हिमालय का अर्थ होता है गिरिराज, नगपति, हिमाचल, पर्वतराज, गिरिराज। हृदय का अर्थ होता है दिल, मन, अंतःस्थल, उर, अंतःकरण। मैंने यहाँ पर बहुत सारे आपको समानार्थी शब्द बताए हैं। अगर आप ज़्यादा कुछ ना कर सको तो जितने समानार्थी हमने आपको बताए हैं, आप उतने समानार्थी को भी याद कर सकते हो। अगर इतने समानार्थी भी आपने याद कर लिए, तब भी आपका कहीं ना कहीं से दो तो आपको पूछ ही लेगा। इसीलिए जो मैं आपको समानार्थी वर्ड दे रही हूँ, आप सभी वर्डों को अच्छी तरह से याद कर लेना। अब आगे हम देखेंगे विलोम शब्द, अर्थात विरोधार्थी शब्द। हम देखेंगे विपरार्थी शब्द, विलोम शब्द, विरोधार्थी शब्द, अपोजिट शब्द, सबके अर्थ होते हैं एक ही। तो अब हम यहाँ देखेंगे, पहले थोड़ा सा हम परिभाषा से देख लें। भाषा का व्यवहार में प्रयोग करना शब्द ज्ञान पर आधारित होता है। बोलते हैं भाषा का प्रयोग अगर हम लोग अच्छे से करें, शब्द ज्ञान के अनुसार करें, तो हमारे भाषा का प्रयोग बहुत ही अच्छी तरह से हो सकता है। शब्द भंडार धनी होता है, शब्दों का भंडार बहुत होता है, धनी होता है मतलब बहुत सारा होता है। हम कितना भी प्रयोग करें फिर भी हम साहित्य के भंडार को पकड़ सकते नहीं हैं। कितने भी शब्दों का आप प्रयोग कीजिए फिर भी आप कहीं का प्रयोग कर पाते नहीं हो। यानी शब्द के बहुत सारे भंडार होते हैं जो अलग अलग होते हैं, लेकिन हम लोग जो प्रचलित रूप होता है उसे ही हम लोग बार बार बोलते हैं। हम लोग जो चीज़ें कठिन होती हैं उस, उसकी हम बात करते नहीं हैं। तो उचित शब्द चयन भाषा को मधुर बनाता है। अगर सही शब्द होता है तो भाषा को मधुर और अच्छा बनाता है। विपरीतार्थी शब्द भाषा हास्य व्यंग उत्पन्न करे, उसे प्रभावपूर्ण बनाती है। विपरीतार्थी शब्द जो होते हैं, विलोम शब्द होते हैं, विरोधार्थी शब्द होते हैं, कैसे होते हैं? हास्य व्यंग उत्पन्न करते हैं। कभी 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 हम उल्टे सीधे शब्द बोलते हैं तो हमें हँसी भी आ जाती है। उदाहरण, शाकार, साकार और निराकार। किसी भी रूप में ईश्वर की आराधना उसे स्वीकार है। मतलब दोनों ही ईश्वर के लिए ही शब्द का प्रयोग, साकार भी भगवान का है और आ, निराकार भी भगवान का रूप है। तो दोनों के रूप में दोनों ही ईश्वर की आराधना के लिए स्वीकार किया गया है। लेकिन साकार और निराकार दोनों अपोजिट शब्द हैं, दोनों विपरीतार्थी शब्द हैं, विपरीतार्थक शब्द हैं और इनका प्रयोग वाक्य को पूर्ण तथा प्रभावी बनाता है। शब्द के अपने निश्चित अर्थ होते हैं। उन अर्थों के विपरीत अर्थ देने वाले शब्द इस प्रकार होते हैं। हम समझते हैं कि विलोम शब्द किस प्रकार से बनते हैं। तो विलोम शब्द उपसर्ग आपको आते हैं तो उपसर्ग जोड़कर भी विलोम शब्द बनते हैं। जैसे यश एक शब्द है, संज्ञा है या तो संज्ञा है तो हमने उसके आगे क्या लगा दिया? अप। तो ये क्या हो गया? उपसर्ग। तो उपसर्ग जोड़कर भी विलोम शब्द बनते हैं और प्रत्यय जोड़कर भी विलोम शब्द बनते हैं और निज द्वारा, अर्थात जो भगवान के लिए जो शब्दों का निज द्वारा, अर्थात जो भगवान के लिए जो शब्दों का प्रयोग किया जाता है, उनके लिए भी वे शब्द बनते हैं। फिर लिंग परिवर्तन द्वारा भी शब्द बन जाते हैं, विलोम शब्द, भिन्न शब्दों द्वारा भी विलोम शब्द बनते हैं। तो विलोम शब्द बहुत सारे तरीके से विलोम शब्द बन जाते हैं। जैसे पहले हम देखेंगे उपसर्ग जोड़कर कि उपसर्ग जोड़ के विलोम शब्द कैसे बनते हैं। तो यश तो उपसर्ग क्या हुआ? अपयश, यानी क्या जोड़ा गया? अप जोड़ा गया। मान मान के आगे क्या जोड़ा है? अप तो अपमान हो गया। घात घात के आगे क्या जोड़ा गया है? प्रति तो प्रतिघात हो गया। राग राग के आगे क्या जोड़ा गया है? वी तो विराग। जय के आगे परा, पराजय। तो ये जो य, अप है, अप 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 है, फिर प्रति है, फिर बी है, फिर परा है, ये सब क्या है? उपसर्ग जोड़े हुए शब्द हैं। और ये उपसर्ग जोड़कर शब्द विलोम शब्द बने हैं। दूसरा हम देखेंगे उपसर्ग परिवर्तन द्वारा, यानी उपसर्ग का परिवर्तन करके, जैसे आदान प्रदान दोनों उपसर्ग हैं। आ आ प्लस दान, प्र प्लस दान, तो अ प्लस दान, आ लगाया वो भी उपसर्ग है, प्र लगाया वो भी उपसर्ग है, तो दोनों ही ये उपसर्ग हैं। तो आदान प्रदान, संयोग वियोग, तो स संग सम प्लस योग, वी प्लस योग, तो सम भी उपसर्ग है और वी भी उपसर्ग है, तो संयोग वियोग, सुलभ दुर्बल, उपकार अउपकार, आयात निर्यात आदि। फिर आगे हम देखेंगे निज द्वारा, अर्थात ईश्वर के लिए जो शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे निज शब्द कहते हैं। लौकिक अलौकिक, क्षय अक्षय, आदि, अनादि, संभव, असंभव, सभ्य, असभ्य। निज शब्द को हम ये भी कह सकते हैं अशब्द जोड़ने से। निज शब्द को हम यह भी कह सकते हैं कि अ जोड़ने से जो शब्द में परिवर्तन आता है, जैसे लौकिक तो ये शब्द बन गया, अलौकिक अ जोड़ने से निज शब्द बन गया, निज शब्द बन गया, नज लिखा हुआ नज, नंज, ऐसे हम बोलेंगे नंज, नंज शब्द, तो नंज शब्द बन गया। लौकिक उसके आगे अ जड़ दिया, अलौकिक विलोम शब्द बन गया। क्षय, अक्षय, तो अ जोड़ दिया तो विलोम शब्द बन गया। अनादि का अनादि, संभव का असंभव, सभ्य का असभ्य। आगे देखेंगे प्रत्ययवत प्रयुक्त शब्द परिवर्तन द्वारा। अब यहाँ पर क्या दिया है, प्रत्यय शब्द को, तो यहाँ पर देखेंगे श्रीयुत, श्रीहीन, दयापूर्ण, दयाशून्य, गतिवान, गतिहीन, केंद्राभिगामी, केंद्रापसारी, गति विकास, गतिहास्य आदि। यहाँ पर प्रिय प्रत्यय जोड़कर शब्द में परिवर्तन आया है, ठीक है। फिर आगे हम देखेंगे लिंग परिवर्तन। तो लिंग के द्वारा भी अपोजिट शब्द बनते हैं, विलोम शब्द बनते हैं। जैसे माता पिता, बेटा बेटी, राजा रानी, भाई बहन, वर कन्या आदि। आगे देखेंगे हम भिन्न शब्द द्वारा। भिन्न शब्द मतलब अलग अलग शब्दों के द्वारा, ठीक है। तो मुख वाचाल, मुख मतलब बंद रहना, वाचाल मतलब बोलने वाला। तो मुख वाचाल, गुरु लघु, लाभ हानि, कटु मधु आदि। अब हम इसके कुछ अन्य उदाहरण भी देखेंगे। जो भी मैं आपको विलोम शब्द बता रही हूँ, आपको विलोम शब्द भी ध्यान से करना है और जितने मैं विलोम शब्द आपको देती हूँ वो सब आपको याद भी कर लेना है, ठीक है। अभी हमने विलोम के अर्थ देखे कि विलोम किस किस से बनते हैं, उपसर्ग से बनते हैं, प्रत्यय से बनते हैं, लिंग से बनते हैं, भिन्नार्थ शब्द से बनते हैं और निज शब्द से बनते हैं। बहुत सारे शब्दों से विलोम शब्द बनते हैं। और जितने भी मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपको बता रही हूँ, सभी बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, अधिकतर बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और जो इसमें नहीं पूछे गए वो दूसरी एग्ज़ाम में पूछे, मतलब कि सभी पूछे गए हैं। आपको सब कुछ लर्न करना है, आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है, ठीक है। अब हम विलोम के अन्य उदाहरण देखेंगे।
जैसे शब्द है अधम तो अधम का विलोम है उत्तम। अंतरंग अंतरंग मैंने अभी आपसे जो आपका अभी टेस्ट लिया था, हमने पूछा था, अंतरंग तो विलोम है उसका बहिरंग। अतिवृष्टि, अनावृष्टि, अनुरक्त, विरक्त, अपमानित, सम्मानित, अमृत, विष, अल्पायु, दीर्घायु, चिरायु, आकर्षण, विकर्षण, अगम, सुगम, अंधकार, प्रकाश, अनुग्रह, विग्रह, अपना, पराया, अमर, मर्त्य या मृत्यु भी कह सकते हैं, असाधारण, साधारण, ये आपकी 2007 में पूछा गया था, साधारण का असाधारण। आदि का अंत 2003 में पूछा गया था, आदि का अंत। अग्रज, अनुज, अनुनातक, पुरातन, अनुकूल, प्रतिकूल, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, अपव्ययी, मितव्ययी, अरुचि, रुचि, अस्त, उदय, आगत, अनागत, अर्थ, अनर्थ, अनाथ, सनाथ, अनुराग, विराग, अपेक्षा, उपेक्षा, अल्पज्ञ, बहुज्ञ, रोगी, स्वस्थ, आग्रह, दुराग्रह, ये भी 2006 में पूछा गया है। आग्रह, अनुग्रह, आग्रह का दुराग्रह भी हो सकता है। आगे देखेंगे आशीर्वाद, साप, साप और आशीर्वाद, ये मैं ये भी 2002 में पूछा गया था। आकाश, पाताल, आज़ाद, गुलाम, आंध्र, सूक्ष्म, आधुनिक, प्राचीन, सामीप, निरामिष, आयात, निर्यात, आवश्यक, अनावश्यक, आसक्त, अनासक्त, आज्ञा, अवज्ञा, इष्ट, अनिष्ट, उचित, अनुचित, उत्कृष्ट, निकृष्ट। आगे देखेंगे आनंद, शोक, ये भी 2005 में पूछा गया है। आगे, पीछे, आदान, प्रदान, आदर्श, यथार्थ, आंतरिक, वाय, ये भी 2004 में पूछा गया है।
आगे आरोह अवरोह, आशा निराशा, आहार निराहार और अनाहार भी बोलते हैं। इच्छा अनिच्छा, इकलोक परलोक। आगे देखेंगे हम उत्कर्ष, इकलोक और परलोक भी 2006 में पूछा गया है। उत्कर्ष, अपकर्ष, उत्साह, निरुत्साह। आगे देखेंगे। आगे उत्कृष्ट, निकृष्ट, उदार, अनुदार, उन्नति, अवनति, उपयोग, दुरुपयोग, ऊंच, नीच, कठिन, सरल, कनिष्ठ, ज्येष्ठ, आचार, अनाचार, आय, व्यय, आविर्भाव, तिरोभाव, आस्था, अनास्था, उच्च, निम्न, उत्थान, पतन, उदात्त, अनुदात्त, उन्मुख, विमुख, उर्वर, ऊषर, ऐच्छिक, अनिवार्य, उदार, नगद, उपकार, अपकार, उपस्थिति, अनुपस्थिति, कड़वा, मीठा, कृत्रिम, प्राकृत, नैसर्गिक भी बोलते हैं, आगामी, विगत, आदान, प्रदान, आरंभ, अंत, आश्रित, अनाश्रित, आह्वान, विसर्जन, उत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण, ये भी 2005 में पूछा गया था। उदय, अस्त, उद्धत, विनीत, उपयुक्त, अनुपयुक्त, एकता, अनेकता, ये भी 2008 में पूछा गया था। ऐश्वर्य, अनैश्वर्य। आगे देखेंगे। औचित्य, अनौचित्य, कठोर, कोमल, कपूत, सपूत, कुटीर, सरल, खेद, प्रसन्नता, गरल, सुधा, गुण, दोष, गृहस्थ, संन्यासी, चल, अचल, जटिल, सरल, जागरण, निंद्रा, ज्योति, तम, सरल, ठोस, तीव्र, मंद, तरल, ठोस, तीव्र, मंद, कटु, मधुर या मधु भी कह सकते हैं, कृतज्ञ, कृतघ्न, कीर्ति, अपकीर्ति, ये भी 2006 में पूछा गया था। खल, सज्जन, गगन, धरा, ज्ञान, अज्ञान, गुरु, लघु, घृणा, प्रेम, छाह, धूप, जय, पराजय, जीवन, मरण, जन्म, मृत्यु, जंगम, स्थावर, तामसिक, सात्विक, त्यागी, स्वार्थी, ये भी 2008 में पूछा गया था। त्यज्या, ग्राह्य, खाद्य, अखाद्य, गत, आगत, गरीब, अमीर, ग्राम्य, नागर, नगरीय, गीला, सूखा, घात, प्रतिघात, चंचल, स्थिर, जड़, चेतन, जागृत, सुसुप्त या सुप्त, ताप, शीत, तुच्छ, महान, थोड़ा, बहुत, दिन, रात, दिवस, रात्रि, देय, अदेय, क्रय, विक्रय, खंडन, मंडन, गमन, आगमन, गहरा, छिछला या उथला, गुप्त, प्रकट, ये भी 2009 में पूछा गया था। गोचर, अगोचर, चढ़ाव, उतार, छली, निश्चल, जवानी, बुढ़ापा, ज्वार, भाटा, तीक्ष्ण, कुंठित, कुंद, तरुण, वृद्ध, दानी, कृपाण, ये भी 2005 में पूछा गया था। दाता, याचक, दृश्य, अदृश्य, देव, दानव। आगे धनी, निर्धन, नाश, निर्माण, ये भी 2002 2003 में पूछा गया था। नित्य, अनित्य, निर्मल, मलिन, निषेध, विधि, नैसर्गिक, कृत्रिम, पक्ष, विपक्ष, प्रतिपक्ष भी बोल सकते हैं, परतंत्र, स्वतंत्र, परिश्रम, आलस्य, दृढ़, अदृढ़, विचलित, दुर्बल, सबल, दूषित, स्वच्छ, मलिन, धूप, छाव, निर्माण, ध्वंस, ये भी उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया था। निंदा, प्रशंसा, यह भी 2004 में भी और 2009 में दोनों बार में पूछा गया था। निंदा, प्रशंसा, स्तुति भी बोल सकते हैं। निंद्रा, जागरण, निरर्थक, सार्थक, नूतन, पुरातन, न्याय, अन्याय, परमार्थ, स्वार्थ, प्रधान, गौण्य, प्रवृत्ति, निवृत्ति, दुर्जन, सज्जन, दुर्बल दुर्बल, सुलभ, धर्म, अधर्म, दुष्ट, विनीत। आगे देखेंगे। न सर्व शाश्वत, निर्दोष, दोषी, निरीक्षण, साक्षर, निष्काम, सकाम, निंदय, वंदय, अनिंदय भी हो सकता है। पुरस्कृत, दंडित, ये भी 2005 में पूछा गया था। प्रख्यात, कुख्यात, प्रलय, सृष्टि, पालक, संहार, संहारक, पुरातन, नवीन, पौर्वात्य, पाश्चात्य, बढ़िया, घटिया, भद्र, अभद्र, भारी, हल्का, भेद, अभेद, मान, अपमान, नास्तिक, आस्तिक, निर्जीव, सजीव, नेकी, बंदी, पंडित, मूर्ख। ये भी पूछा गया था पंडित का मूर्ख विलोम शब्द में उन्नीस सौ छियानवे में। पवित्र, अपवित्र, प्रत्यक्ष, परोक्ष, पाप, पुण्य, प्राचीन, अर्वाचीन, प्रेम, घृणा, बंधन, मुक्ति या मोक्ष, ये 2010 में पूछा गया था। बाह्य, अभ्यंतर, भला, बुरा, भूत, भविष्य, मर्त्य, अमर, अमर्त्य, मालिक, नौकर। आगे देखेंगे। मेहनती, आलसी, यथार्थ, कल्पित, रक्षक, भक्षक, राजा, प्रजा, रंक भी कह सकते हैं, लिप्त, निर्लिप्त, वक्र, ऋजु सरल, वादी प्रतिवादी, पूर्व पश्चिम, बूढ़ा बच्चा, ये भी 2007 में पूछा गया था। बूढ़ा बच्चा, बलवान बलहीन। आगे मुनाफा नुकसान, यौवन वार्धक्य, राग विराग, लघु गुरु, लौकिक अलौकिक, विकल्प संकल्प, प्रारंभिक अंतिम, पूर्णिमा अमावस्या, वध मुग्ध, बाढ़ सूखा। यहाँ हम देख रहे हैं, जो भी मैं आपको विलोम शब्द दे रही हूँ ना, आप ये सब विलोम शब्द करते रहना। मैं सिर्फ यहाँ बोल रही हूँ और आप सुन रहे हो ऐसा नहीं, आपको इसे याद भी कर लेना, याद करना ही है आपको। जितने भी मैंने आपको विलोम शब्द दे रही हूँ, सभी विलोम शब्द आपको लर्न भी करते जाना है, ठीक है ना। लर्न कर लोगे तो आपको बिल्कुल भी कोई परेशानी होने वाली नहीं है। थोड़ा सा आप ध्यान देना, सब कुछ आ जाएगा आपको, क्योंकि हम बचपन से विलोम शब्द, विरोधार्थी शब्द, समानार्थी शब्द सब करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। और आगे देखेंगे हम, बलवान, बलहीन, बुरा, भला, भूगोल, खगोल, भौतिक, आध्यात्मिक, महात्मा, दुरात्मा, मिलन, विरह, मुख्य, गौण, मंगल, अमंगल, योगी, भोगी, रत, विरत, लिखित, अलिखित या मौखिक भी बोल सकते हैं, लिखित, मौखिक भी बोल सकते हैं और अलिखित भी बोल सकते हैं। लेन देन। फिर आगे हम देखेंगे भाग्यवान, भाग्यहीन, ये भी 2010 में पूछा गया था। भूलोक, दुलोक, मनुज, दनुज, मानवीय, अमानवीय, ये भी 2004 में पूछा गया था। मृत्यु जीवित या मृत जीवित, मुख वाचाल, ये 2007 में पूछा गया था। इसलिए आप सब कुछ याद करते हुए चलना, जो मैं आपसे बोल रही हूँ कि ये पूछा गया, वह पूछा गया, तो आपको ध्यान देना है कि सब पूछा गया है तो हमें और भी अच्छी तरह से, क्योंकि ऐसा मत समझना कि पूछा हुआ कभी पूछते नहीं है, पूछा हुआ भी कभी भी पूछ लेते हैं। इसीलिए आपको और अच्छी तरह से उसे याद कर लेना है, भूलना नहीं है, और अच्छी तरह से याद होना चाहिए आप सभी लोगों को। मैं इसीलिए बीच बीच में आपको बताती जा रही हूँ कि ये सब जो मैं बताती हूँ वो पूछे हुए हैं। जैसे मुख और वाचल ये 2007 में पूछा गया है, मानवीय अमानवीय 2004 में पूछा गया है। भाग्यवान भाग्यहीन 2010 में पूछा गया है। बूढ़ा बच्चा 2007 में पूछा गया है। फिर विशाल क्षुब्ध 2003 में पूछा गया है। इसलिए इस प्रकार से ये जो भी मैं बताती जा रही हूँ वो सब कुछ पूछा गया है, इसीलिए आप चिंता मत करना और सबको और अच्छी तरह से याद करना, ठीक है। आगे हम देखेंगे मुख, वाचाल, यश, अपयश, रचना, ध्वंस या विनाश, रिक्त, पूर्ण, लोभी, संतोषी, वन, मरु। आगे देखेंगे, आगे लेन देन, वसंत, पतझड़, वृहत, लघु, विशाल, क्षुद्र, ये 2003 में पूछा गया था। विष, अमृत, शयन, जागरण, शासक, शासित, सूक्ष्म, आंध्र, सगुण, निर्गुण, वृद्धि, हास्य, विपत्ति, संपत्ति, विश्वास, अविश्वास और संदेह भी कह सकते हैं, शकुन, अपशकुन, शांत, अशांत, सलील, अश्लील, शोषण, पोषण, सहज, निर्जर। यहाँ पर हमारा vilomh shabd पूरा हुआ। और अगर इसके अलावा और भी थोड़े बहुत देखने हैं तो मैं बोल रही हूँ, सुन लेना खाली एक बार ध्यान से। संधि, विग्रह, साकार, निराकार, साक्षर, निरक्षर, सजीव, निर्जीव, सुख, दुख, सुमति, कुमति, संयोग, वियोग, हास्य, रुदन, क्षम, अक्षम, सुगंध, दुर्गंध, संक्षेप, विस्तार, सृष्टि, प्रलय, हार, जीत, क्षणिक, शाश्वत, क्षुद्र, महान, संध्या, प्रातः। ये भी 2010 में पूछा गया था कि संध्या, प्रातः, शांत, अनंत, सुकर, दुष्कर, सुबह, शाम, सूक्ष्म, स्थूल, हंसना, रोना, हास्य, दीर्घ, श्रद्धा, अश्रद्धा, सापेक्ष, निरपेक्ष, सुगम, दुर्गम, हर्ष, विषाद, हिंसा, अहिंसा, क्षमा, दंड, श्रव्य, दृश्य।
यहाँ पर हमारे समानार्थी और विलोम शब्द पूरे होते हैं। जितने मैंने आपसे पूछे आप सब याद कर लेना। अब इसके आगे हम अगले वीडियो में इसके आगे का ग्रामर सीखेंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। अस्तु, धन्यवाद। लेकिन एक बार और सुन लेना, ये ग्रामर जितना भी मैंने आपसे पूछा है, ये पूरा ग्रामर आप अच्छी तरह से लर्न कर लेना। समझ में आया? एक बार लर्न कर लोगे फिर इसी में से मुझे लगता है कि जितना आप जितना भी इतना ही लर्न करोगे ना, फिर भी आपको कहीं ना कहीं यहाँ से पूछ लेगा। इसलिए एक बार लर्न ज़रूर कर लेना। आप लर्न करना मत कि मैडम ने बोला है और हमने इसको पूरा कर दिया, ऐसा नहीं। जो कुछ भी मैं बोल रही हूँ आपको ध्यान से अच्छी तरह से इसको पढ़ लेना है और याद भी कर लेना है। आगे के ग्रामर हम आगे के वीडियो में देखेंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। अस्तु, धन्यवाद।